नमस्कार वहीया हरो लोकसभा चुनाओं को बढ़िया दोर सुरू होगा और बुंदेल खंड में काइस्थिती हुई ये मद्ध ब्रदिस के बुंदेल खंड एलाके में इह के लाने हमने सोची कि उन पत्रकारों से चल्चा करें जो बुंदेल खंड से आके भोपाल में राध मज्या बंदिल खंड में दो भाजपा के लाने बारी उस्कार को सागर में बाजपा अबे तक प्रत्याजी नहीं दे पाई जो होता है कि विफ्सांसा दाती दादा लक्षिना ने आदा उनने पहले चुनाओ लडवी को मना कर दई अब आंगे आंगे कुंद रहे हैं उनको मोड़ा पहले है चुनाओ हार चुको है सुथी से 22,000 से वो के बाद चलो अपन खजराओ तो खजराओ में बाजपा जो अपनो प्रत्याजी नहीं दे पाई अबे तक दमों में पहला आत्पटल भगे भगे फिर रहे हैं दमों में जेंत मलई आते जो चुनाओ हार गये हैं और सबसे मड़ी बात जा है कि लोधी बेल्ट है दमों में लोकसवा में तो लोधी के दो-तीन विधायक जीद गए हैं दमों से हैं बड़ा मलहरा से हैं बंडा से हैं और लोधी बहुल चेतर देवरी भी है वो पिछड़ा बर्क किलाने मानें तो रेली भी है तो आजपा कि कि अगर चुनाओं है इमें चतर पूर ठीकमगाड एक सीट इमें भाजपा प्रत्यासी को खूब विरूद है और घजराहो सीट इपर तो प्रत्यासी की स्थिति के लिए नहीं है। तो ऐसी इस्तिती में आपको काल अगरो कि पूरे इचेते में का समी करना है। जो पहले बस पासे चुनाओ लड़ते फिर उमा जी के साथ चुनाओ लड़ो अब उनके लड़का खान देदा हो लोड़का हो लेकिन वो किया रहा है कि हमें देओ अब रोज प्रस कांफरेंस कर दो कि दो ने रेक्सा साइकल खरी दी थी एक पैसा खा गए ही में और फोड़ जाए सो पेलो है तो पचास साल पहले आज भी वैसे है ना अब भारती ने कुछ ही करो और कूँ और ने कुछ हू करो और सब सो बड़ी दिक्कत तो एक है बुदेछ। कर चाहे हूँ सागर हो चाहे ने बंक खाजराहों संस्किषित पांच जेले जो है इते है कि कोनों नेत सबस्क्राइब करने के चुनी करो इन सबस्क्राइब के कोठियां बनत गई बंदेलखंट जैसा हो तो नैचुरल प्रोसस में आगे बढ़ रहो सब बड़ी बात है कि अब बंदेलखंट को चतरपूर सेंटरली लोकेत होने कारण उत्तरपदेश के लोक आके अप्राद की कार खाने हैं तो चतरपूर में हैं वो तेल लियाओ तो प्रेपर्मेंट बनाओ वहां से और धीरे से सप्लाई कर दे एक एक टैंकर प्रेपर्मेंट का जो आओ वो छबिस से पचास लाको पई जागो हो हो बिली बहुत बड़ा धंदा है तो इन खां को अब अबडेट करें कर लाने को नहीं करो लगडी बहुत है एक जमाने में बिजाओर में धाउग पत्थर मेरते जिए पत लोह वनतो आज वो देख बहुत से लोहार मिल जाएं और वहां की करेंगी और ताले बहुत मड़ी मसू उड़ते दे वो पहार से कंजरा पहार से पत्थर उठा लाउते का होना तो चरोखर मानलाओ विर अखटी सागर के चर्के वो आगा एच ती कंवार सबसे बड़ी दिक्कठाग है और दंव पह पहुच गए पहलात पठे नरसिंग को छोड़की सुँ बड़ी दिक्कट है जो देवल आजिए कई कई भाझपा कई ड्र हो किती बड़े नेता ह लगे भए बुंदिल खंड में जो करया और ताले की जो आपने बात के तो करया तो कामे आ रही पकोड़ा तलवे और ताले आ रहा है चोकीदारी कर वे जो यही बुंदिल खंड को मिले रोजगार की तोर पर देखें अब सबसे बड़ी बात है कि जो मिलो चाहिए थो वो कछ पर देखें लगा सकती जब हवाई जाई लोगों ने देखें ना थे तब वहाँ जब हवाई जाया होते नेपाल से बना से लेकिन सबसे बाई बात है कि हम सरकेट में बना पाए हम ने काहिजर में तो कूप सब टूरे सरकेट बना रहे हम चंद नगर को किलो बेंच दो लेकिन ऐसी की तैसी हो जाती हमें खुद भौपाल से चातर पुजाब एक जापने घर जाते तो वहां से जा जा कि चंदेरी तरफ से जाते यह भी रोड से कि थोड़ी करियाई कम पुटें और पहले तो दस बारा गंटा लगते पांच छे साड़े साथ गंटा लगता लग कांग्रेस के पास संग्ठन नहीं है भाजपा के पास संग्ठन है तो सबसे बड़ी दिक्कत है कि जब तक पूरे प्रत्यासी सामने आना आजे हैं और या एकदम पिक्शर साफ ना हुजए कविता सिंग के खिलाफ भाजपा में राजा मुंदेला खा दरेन सिंग तोमर पाठाक आगे बढ़ रही है अब उनका टिकेट मिलत के नहीं मिलत सागर में जैनत मलिया पे दाव लगा तिया और पे लगा लक्षमिया नहीं आदाओ दादा का करत सबसे बड़ी बात है कि घर के लोग कितनों छेट करें एक और दूसरा एक आपको प्रत्यासी कौन हो उम भारती का आप बुंदेलखंड में माइनस नी कर सकते भले ही वो जब अलग हो गई थी तो हार गई हो कुछ हो गाओ लेकर आज भी बिन्ना का को जल्वा तो बरकरार है उनको आप माइनस नी कर सकते वो जब बोलती है तो वो तो जादू गर होता बड़ी बना के छोटा जम जो है वो सूने वटा सननाटा पर टिका हुआ है अब कैसे क्या हो इस जब प्रत्यासी आजाए फोड़ा माहौल बन जाए एक्चिली बराज जब चलातना तब माहौल नहीं हो थोड़े नगडिया बज़तना तो फिर आज में ना चाते नांगें डांस करके अपना पावा संही कि प्रताप सिंग-लोदी इस जब प्रताप सिंग-लोधी प्रताप सिंग-लोधी अपने आप में जमीन से ज़ोड़े नेता है प्रहलात पतल भीस वह। कद्दावर नेता हैं लेकिन कुछ चीज़ें पिछले समय में जो हुई है इसे जैन्द मलिया जी की पराज है राहुल सिंग का उदय बड़ा मलेरा से प्रद्युमन सिंग बंडा में भी लोधी विधायक जबेरा में भी लोधी विधायक तो जबेरा एकलोती सीट है जो दिखा नहीं रहा हूँ और देविण चौरसी हत्याकांट के बाद भी होता है पी काफी विरोध है कई किसम के लोगों को विरोध है होता है तो जे सारी चीज़ें उनके खिलाब तो निश्चित तोर पे जे हैं और रही बात जे के जो पारम पर एक बोट बेंक रहो इतने स सालों से जेन वोट बे प्रहलात पटेल से के बिरोध है कुरिमी वोट भी प्रहलात पटेल के बिरोध है तो निश्चित तोर पे प्रहलात पटेल की स्थिती पहले गाई नहीं है प्रहलात पटेल की स्थिती पहले गाई नहीं है हमां संगे देवधा दोवे जी हैं जे जमीन के अंदर जहां बेस कीमती लो ऐस्क खनेज है बेस कीमती 20% हीरा पन्ना है और बुंदिल खंड की जमीन के ऊपर गरीबी बेरोजगारी और पलाइनवाद है और यहां का जो नेत्रत है वो हमेशा दबाया गया है कभी-कभी सड़यंत के द्वारा और कभी-कभी राजने कुछकर चलके क्योंकि बहुत है सो डंडी एक बुंदिल खंडी कहा जाता रहा है बुंदिल खंडी जहां भी जाता अपनी धमक बनाता है तो तमाम राजनेक दलों को यह आसंका रहती के बुंदिल खंडी एक बार उभर के आ गया फिर कैसा होगा जैसे उमा भारती ने 2003 मे के प्रियास होते हैं ऐसा ही कुछ हुआ है पिछले कुछ दुनों में अब एक बार ख़त बदा रही है बुंदेल खंड की राजनेती जिन नेताओं ने जिन सरकारों ने बुंदेल खंड की गरीबी बेरुजगारी पलायन पर कुछ नहीं कर पाए वो अब वहाँ जाती का खे जिते रहे हैं इसाइस हमुदा है कि कोई वहाँ जाती ने इसी तरह देवरी से भानुराना जीते उनकी खुद की बोट नहीं थी और कोई समाज की बोट नहीं थी तो पहले ऐसा जाती का दंस नहीं था बंदिल खंड में लेकिन जब पार्टी ने देखा कि इस से तो बात वाली नहीं है तो अब जातियों का खेल सुरू हुआ है सागर में जैसा आपने कहा कि दादा दम ठोक रहे तो अब जब समने जातियों की बास शुरूगी दलों ने तो नेताओं ने भी शुरू कर दी अब वहां हो रहा है कि याद हो पैदी टिकेट कटा तो याद हो इधर च बंदेलखंड में चारों सीटों पर लगवा आठ नो लाग ब्रामबन बोटर है जो कि निर्णा एक है की बोटर माना जाता है बंदेलखंड में पंड़जी गाउं में यदि सोला घर की एक कहानी सुना दें तो फिर वो पोलिंग वही जीतेगा जहां पंड़जी चाहेंग तो बहुत बड़ा एक जो सडयंत्र है वो अब होजागर होगा कि कौन कैसे प्रत्यासी देते हैं जमावट इसकी बिधान सभा चुनाओं की समय ही शुरू हो गई थी जैसे आप दमोई लोकसभा की बात करेंगे बंदेलखंड में जब कांग्रेस पार्टी ने देखा कि उ जिसमें जीत गए बड़ा मलहरा बंदा और दमोई से लोधी जीत गए जबकि जबेरा से जो लोधी हारे हैं प्रताब सिंग लोधी उन्ही को ने लोकसभा का प्रत्यासी बना दिया तो ए तरह से कांग्रेस ने लोधी वोटों पर सेंद लगाने के लिए पूरा खेल खेला और अब वहां जातियों के गड़त चल रहे हैं और जो जैसा बोया है वैसे दल काटेंगे अब दनों को उन जातियों की सकती और उनका वो एहंकार सुनने को मिल रहा है अब एक जाती को आप एगनूर करो के दूसरी जाती भईया अपनी आँख देखे अपनी सकती देखे अब जातियों के जंजाल में बुंदेल खंड को जकड़ा जा रहा है लेकिन बुंदेल खंडी आज भी समझता है कि वो खुद्दारी के साथ सौहिमान के साथ अपने काम पे अपने पुरसारत के बल पे बोड़ चाहता है और नीतरत चाहता है तो कुल मिलाके जाती के तांकले की जो बात करी अब देखे भाई नहीं मुद्दा उठा को बुंदेल खंड में अब जाती मुद्दा है सर्फ बुंदेल खंड में अब लगाता है जाती मुद्दा है अब इस्टू तोरब परफ़ पिछले 10-15 साल में जो राजदी जैसे है राज दीती के पहले जड़े न होती हुए पहले हमाएगर में हरुआ होते काम-कड़ई होते हम कुण। जाती को हुं राम जी महां चाई मां जान न हुने के ओर मुंडल क़्ेशन आये हूँ तब से जाती हुन जाती हुनके और प्रके हम development के तो है वो तुम्हारा एजेंडा का है जैसे हम बात करें तत्काल राजनितिक दल हसाब लगा उप फट से कि अरे पंडी जीएते हैं और ठाकोर साब इते हैं और लाला जीएते हैं तो सबसे बड़ी दिक्त है कि जो जहर है वो राजनिताओं ने और राजनितिक दलों अप नेता हो गए जैसे दलों की जातियां जैसे अब समझवादी पार्टी सो उनने का ही कि जब अहीरन की पार्टी या यादवन की पार्टी या उनने का मायवती की पार्टी तो ना कहा है उनकी तो जो जात है वो बोट उनके हो जात है प्ज़ जात हैं चकर में आकर अगर उन चाहे उमाभारती हो चाहे बावुलाल हो चाहे शिवरा सिंग चोहान हो तो भाईया ददद जाती है तो पैदा तुम कर रहे और उनको जहर हमें पे लवा रहे सबसर बड़ी दिक्कत है कि पंद्रह एक साल में देश का बरबाद कर दो जाते हैं ने और अब तो टिकेटें की फर्ली शाब से मिलत क्या आपकी जात का है या जैडिली में पहुंच क्या है तो दोनों खराब काम है जबसर बड़ी बात है मेरित की आधार पे अगर कुंग चीज मिले तो बात बने हो रही है बात तो जाती जो रही तो बहुत ही खराब काम है तो पिठले बिधानसवा चुनाओं बहुत उठापटक भई बुंदेल खने इप आपको खामान देखो कहा है सेचन भीजा कि छेत लगों है पूरो उत्तर प्रदेश से तो निश्यत तोर पर उसका असर पढ़गा है तो पह और उनके जो जातीगत बोट है चाहिए वो दलित हो या फिर यादा हो या गैर यादा हो उसके असर से अचुता नहीं रहता है यहां पर जादा प्रवह नहीं करता है थोड़ा सा अलग एक संस्क्रती है अलग लाइन है लेकिन अचुता भी नहीं है और जो चारो सीटे हैं पिछले चुनाओं में विधान सवाह में देखो या उसके पहले का ट्रेक्टर को उठा के देखो भाजपा के सरकार में रहते चुनाओं देखो और आने के पहले देखो उन सीमा पर कहीं ना कहीं मायवती का और अखलेस का फ्यक्टर काम करता रहा है और अब जब यूपी क लोगों का गटबंदन हो गया है अखलेस का वाजी सिंग का इन लोगों का और उसमें कॉंग्रेस अलग है तो कहीं न कहीं वह उम्मीदवार उनकी पार्टी का अगर संयोग उतरता है तो कोई न कोई तो असर छोड़ेगा माने भाजपा के गड़ित कोई विगार सकता है समाज में पैठ है उनको अपनी पार्टी से जोड़ रहे है तो चिंता समझ में आती है चाहे वो बहुजन समाज पार्टी से जोड़े लोग कांग्रेस में सामिल हो रहे हो या फिर वो बीजेपी में सामिल हो तो असर तो है लेकिन चुनाओं अलग है उस चुनाओं को अब है उन पर जरूर कहीं सोचने को बात हो रहे हैं राजनेतिक दल कोई असर तो होगा और सोसल इंगिनिंग जो पहले कहीं जाती थी वो काम करती है उससे राजनेतिक दल उसको कहीं न कहीं उसको जोड़कर ही चलते हैं उमीदवार का चैन हो या फिर भाजपा या कांग्रेस में जो संगठन की संगचना है उसमें भी अब जाती का समीकर्ण साथने के लिए एक विवस्था बनाई गई है तो यह निकाल नहीं सकते ही से चचुनोती सो है और इस चुनोती का सामने रखके ही आके जाना पड़ेगा सबसे बड़ी बात जी है कि चारों सीटों पर भाजपा के सांसद है यूपी में भी चारों सीटों में सांसद है बुंदिल खंड ने आठ सांसद है इके बाद भी प्रत्यासी चैन में पसीना काई छूट रहा हमाँ सवाल जो है इसकी भाजपा की बात कर रहेंगे अभी तक जितने चुनाओं हुए उमा भारती को वहां से बाहर में रहते हैं भाजपा की नई प्यूड़ी सामने आ चुकी है पुराने नेता पीछे गए हैं अगर टिकेट चेन पूरे प्रदेश का देखेंगे तो फिर इसका असर उस मंदेल खंड में भी देखेगा अगर मान लो तो भौपाल से सुरू करते हैं कि अगर भौपाल में तो अधर ठाकोर है तो अधर ओबी सी है उधर दलित है कुछ सीटिया रक्षित है तो सोच रहे है और फिर उनकी नजर यह है कि यह पहले कांग्रेस को आ जाए है तो हम आगे बढ़ें या कांग्रेस को नहीं मिल ला हुए हुए हम अपने संगे जोड़ने या को का अच्छ पाइस सोच वे एक चार बार सोच रहे है एक और आखरी सवाल के आप सब लोगन से के उमा भारती जी को चुनाओ नहीं लड़ो जो का मायने रखा मद्द्रिकस की राजनीती में बुंदिल खंड की राजनीती में देखिए उमा भारती के बारे में एक चीछ बहुत आप सा रहो तो आप में बहुत पॉजिसन न रहे है तो वो अपनी पॉलिटिकल बारकेनिंग कर रही मेरे हसाब से भले वो पध्यात्रा कर रही नर्वदा गंगा यात्रा कर रही लेकिंगा यात्रा का करके पीछे पिन्द्र संदेश एक ही ये साफ है दासल वो अच्छी तरह जा पाने तो जैस्व हम कहें वैसे करो तो हमें लगत कि बहुत हुस्यारी बिनना धीरे धीरे आगे बढ़ रही है अपने पसंद का मिलें जहां सी में तो बिलकुल नए प्रत्यासी को बनलब जो मा भारती का जिनसे दूर दूर तक लेना देना नहीं एसे आदमी को टिकेट द हुआ ठाओ जावात स ещё सई है कि हमागें की मानत भी है करते हैं गिते कि हम चुनाव नहीं लड़ रहे हैं, जो सुमित्रा महाजन, मुल्ली मनौल, जोसी टाइप को क्वेट है, कि प्रैसर बनाओगा या उनकी अपनी मल जी? मुल्ली में लेकर कि कोई मतलब सीधे तोर पर हमेशाय या मोदी से कोई पंगा नहीं लेने में कोई कसर भी नहीं चोड़ रही हैं, और अपने समर्तकों और अपने मद्दाताओं को इस अंदेज दे रही हैं कि मेरे पास उम्र है, इंतजार करिए, वक्त सही होगा, तो मैं सा ब्रभरदेश की तो शाइद वो मध्यपरदेश से बाहर जरूर गई है लेकिन चुनाओं में उनकी जरूरत का है भाजपा की जरूरी का हṂं भाजपा की जहरूरी का है और बह concerned मजबूरी का चाहे सिवराज रहे हो चाहे फिर ऊपड़ गटकरी रहे हो राजनात रहे हो, मुद्धिल खंड में उनका हस्तक चाब रहा है, चाहे वह ट्रेन चली हो जहां सी से, खजराव पहुंची हो, चाहे वह केन वेतवा की बात हो, उनका फोकस उस पर रहा है, मुझे लग रहा है कि एक उम्र उनके साथ है, उनका एक आत्मिस्वास है, वो बद बुंदिल खंड के सियासी समीकर्ण जो हमने समझ बेकी कोशस करी, वरिश पत्रकार जो बुंदिल खंड से भोपाल में हैं, मद्विदिस की राध्धानी में हैं, और भी तमाम तरह के विशले संड पूरे लोगसवा चुनाओं तक आप तक ले आए, जो हमाँ पूरा आप लोगन से बर परोसा है और भोपाल से लेके पूरे बुंदिल खंड तक बुंदिली बौचार आपको जाग रोप करते हैं, सचिन चोद्री बुंदिली बौचार के लाए समभाग का पहला फिक्स कैटलैब, आधुनिक शिशू इकाई, सागर श्री में अब सारे रोगों का एक ही छत के नीची इलाज और आपके अपनों के लिए धेर सारा समर्पड, आयुश्मान भारत योजना के अंतरगत आने वाले सभी मरीजों का निशुलक इलाज, सागर हमारा उदेश है आपका स्वास्त सदेवाब की सिवा में तक